बिस्मिल्लाहिर रख्मार रहीम, अस्सलामौलेकूं मैं हूँ खानमानसा शेहदादी, सैंस्ट्री प्रेस एंड पॉब्लिशर्स में खुशामदी, प्यारे बच्चों हम पढ़ रहे हैं हरूफे तहजी और आज हम हे के बारे में पढ़ेंगे, हम सबसे पहले हे की आवास प पढ़ेंगे और मैं आपको तिखाऊंगी हे लिखते कैसे हैं, तो आप लोग तयार हैं? हम्म्म, आप लोगों को याद था, हम लोग हमेशा अपना सबक का आगास करने से पहले एक अच्छी बात करते हैं, आज की अच्छी बात बहुत अच्छी है, जो हम हर रोज पहले भ थोड़ी थोड़ी प्राक्टिस करते थे लेकिन अब हम उस पर जरूर अमल करेंगे, और वो अमल पते क्या है? हमें हर काम करने से पहले बिस्मिल्ला पढ़ना चाहिए, जैसे मैं हर वीडियो के शुरू में पढ़ती हूँ न, आप लोगों ने भी अपने हर काम के आगास म बिस्मिल्ला पढ़ना है, ताके हमारे काम में बरकत हो सके, और जो काम भी हम कर रहे हैं, वो काम बेहतर तरीके से हम लोग कर सके, ठीक है? तो हमें हर काम करने से पहले क्या पढ़ना चाहिए? बेलकुल ठीक, बिस्मिल्ला पढ़ना चाहिए, वैरी गड़, चो चले हैं आपने उन तस्विरों को पहचांद के मुझे बता यह इनकी नाम क्या है हम् Warm… तो प्यारे बच्चों मुझे यह बताओ यह क्या है हम्.. लंबे सी सून्ड है इसकी और बड़े बड़े कान है यह हाथ ही है औरे ये दो बहुत प्यारा सा चोटा सा प्यारा सा जानवर है ये क्या है? ये हिरन है अरे भाई ये क्या है? ये हथोड़ी है और इससे हम दिवार पर कील भी लगाते हैं और शोटे बचों को तो ये नहीं पकड़ना चाहिए ये हाथ पर लग भी सकता है अब मुझे ये बताएं बई इस लड़के के हाथ में क्या है ये होकी है और होकी बहुत अच्छी खेल है हमें इस होकी खेल के लिए पूरे दुनिया में जाना जाता है अब मुझे जरा बताओ कि आपको इनकी पहली आवास कैसे सुनाई दी है जरा गौर से सुनना मैं आप लोगों के सामने तमाम चीजों के नाम बहुत आराम आराम से पढ़ने जा रही हूँ आप में गौर से सुनना इसकी पहली आवास क्या आ रही है हाथी हिरन ही थोड़ा हा की वेरी गुड तो इसकी पहली आवाज क्या रही है हम्म हे की आवाज क्या है और ये हे की शकल है नजर आ रही है ये हे की पूरी शकल है और इसके साथ ये क्या है हम्म ये हे की इप्तदाया शकल है अच्छा मुझे ये बताओ कि हमें इन नामों के नीचे जो हिज्जे नजर आ रहे हैं यहाँ पर हमें हे की शकल कहां कहां नज़र आ रही है। हाथी के शुरू में हे है, हिरन के शुरू में हे है, थोड़ी के शुरू में हे है, हाकी के शुरू में हे है, वेरी गूर, आप लोगों को बहुत अच्छे से सबक्याद हो रहा है, अच्छा मुझे ये बताओ, हे की मुकमल शकल और हे की तदाया शकल किस-किस को लिखनी आती कुछ कुछ बच्चों को आती है तो हम आज इसकी सारे बच्चे मिलके प्रैक्टस करेंगे ठीक है मैं सबसे पहले आपके सामने बोर्ड पर लिखूंगी और उसके बाद हम खुद लिखेंगे ठीक है जी ये है हे लिखने का तरीका यहां पर हम डॉट लगाएंगे ओपर से नीचे की तरफ गुलाई में घुमाते हुए इदर लाके छोड़ेंगे ठीक है तो ये है हे की मुकम्मल शकर अब हम सब मिलकर इसे हवा में लिखेंगे फिर हम अपनी कलाई पे लिखेंगे टेबल पे तो उमीद करती हूँ आपने इस वीडियो से बहुत को सिखा होगा मजीर सीखने और जानने के लिए हमारे साथ हैएगा मिलते हैं अगली वीडियो में